हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ त्योहारों की चार ऐसी स्वीट की रेसिपी जिससे आप कम खर्च में, कम मेहनत में घर में आसानी से बना सकते हो घर की चीज़ों से। तो जिसमें हम डबल लहर वाली मावा Barfi बनाएंगे बिना मावा के, साथ में करमल लड्डू बनाएंगे आसानी से और साथ में बनाएंगे बेसन की Barfi और मावा Barfi बनाएंगे एकदम परफेक्ट तरीके से बिना गैस जलाए। तो वीडियो को पूरा देखें, आपको यह रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। एक से बढ़कर एक रेसिपी लेकर आई हूँ, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन का बटन है उसे ज़रूर से दबाएं। तो चलिए फिर बनाते हैं। सबसे पहले पैन में हम यहाँ पे आधी कटोरी जितना घी डालेंगे और इसी कटोरी से हम यहाँ पे एक कटोरी जितना मैदा डालेंगे। आंच को बिल्कुल धीमी कर देंगे। धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए इस मैदे को हम अच्छे से भून लेंगे। तो याद रहे कि इसका कलर चेंज नहीं करना है, बस मैदा अच्छे से भुन जाए, इसका कच्चापन निकल जाए। तो जिस तरीके से मार्केट की होती है ना डबल लहर वाली मिठाई, बस वही बनाएंगे। बहुत ही आसानी से बनेगी और एकदम परफेक्ट बनेगी। तो बस इस तरीके से बेसन भुन जाए तो गैस को बंद कर देंगे और थोड़ी देर इसे और चलाएंगे ताकि ये हल्का सा ठंडा हो जाए। इस तरीके से जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तो इसे रखेंगे साइड में और अब बनाते हैं इसके लिए फटाफट से चाशनी। चाशनी बनाने के लिए उसी कटोरी से पौनी कटोरी जितनी चीनी और जितनी चीनी ली है उसका आधा हमें यहाँ पे पानी ऐड करना है। तो एक कटोरी से मैंने थोड़ी कम ही चीनी ली है। फ्लेवर के लिए थोड़ा सा गुलाब जल डालेंगे, इसी के साथ में थोड़ा हरी इलायची का पाउडर डाल देंगे। चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे और इसकी हल्की एक तार बने इस तरीके से तो चाशनी बना लेनी है। अभी ये हल्का तार नहीं बना है, थोड़ी देर के बाद में फिर से चेक करेंगे। ये देख सकते हो हल्की एक तार बन रही है, तो इसका मतलब चाशनी एकदम परफेक्ट है। तो आपको गाढ़ी तार की चाशनी नहीं बनानी है, हल्की एक तार की बनानी है। चिपचिपी चाशनी से थोड़ा सा हमें ज़्यादा पकाना है चाशनी को, बस इस बात का ध्यान रखें। अब जो बेसन हम मैदा हमने भून के रखा है इसमें सारी चाशनी उल्ट देंगे, गैस को हम ऑन नहीं करेंगे और बस अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। अगर आपको ज़रूरत लगे कि ये ज़्यादा लिक्विड है तो आप गैस को थोड़ा ऑन कर सकते हो, मगर इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है जब हम हल्की एक तार की बनाते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद में यहाँ पे एक ट्रे लेंगे, इसमें अच्छे से घी लगा लेंगे, बटर पेपर लगाएंगे। तो अब जो हमारा मिक्सर तैयार है ना, वो हम अच्छे से है जो इसे मिक्स करेंगे और इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो अगर आप एक ही लहर में बना रहे हो Barfi तो आप सारा मिश्रण इसमें डाल दीजिए। तो हम बना रहे हैं डबल लहर वाली, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे आधा मिश्रण इसमें ऐड कर देंगे। तो इस ट्रे में आधा मिश्रण डाल देंगे, आधा हम बचा लेंगे, इसमें कोई कलर ऐड करेंगे, अच्छे से इसे सेट होने देंगे। थोड़ा सा बस हल्का से इसे ठंडा होने दीजिए, फिर ये अच्छे से इस तरीके से सेट हो जाएगा। तो अब हम क्या करेंगे, फटाफट से इसमें थोड़ा सा पिंक फूड कलर डाल लेंगे। आप यहाँ पे कोई भी कलर डाल सकते हो, ग्रीन डाल सकते हो, येलो डाल सकते हो और अच्छे से बस इसको मिक्स कर लीजिए। गैस को ऑन नहीं करना है, इस बात का ध्यान रखें। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो जो पहले वाला ना वो हल्का सा ठंडा हो गया, तो चम्मच से हम अच्छे से सेट कर देंगे। और अब हम ये जो पिंक वाला है ना ये इसके ऊपर डाल के अच्छे से इसे सेट कर देंगे।
तो बस हल्का सा ठंडा हो जाए ना तो ही आप इसके ऊपर डालें, अच्छे से चम्मच से क्लीन कर दीजिए और इसे लगभग एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, फ्रिज में नहीं रखना है। आप पंखे के नीचे रख सकते हो, एक डेढ़ घंटे में अच्छे से सेट हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे। ये देख सकते हो, जब आपकी चाशनी एकदम परफेक्ट रहेगी ना, एक हल्की तार की, तो आपकी Barfi भी एकदम मार्केट जैसी परफेक्ट ही बनेगी। तो अब हम क्या करेंगे, इसकी कटिंग कर लेंगे। तो पहले हम इसके किनारे को हटा देंगे इस तरीके से। तो कट करने से आपको पता चल रहा है एकदम सुपर सॉफ्ट बनी है और एकदम खस्ता हमारी Barfi बनी है। तो ये देख सकते हो, इसकी लहर दिखाती हूँ, ये देखिए एकदम परफेक्ट लहर बनी है। तो ऊपर से थोड़ी सी गार्निश कर लेंगे, क्योंकि अभी त्योहारों पे बना रहे हैं तो थोड़ी सी यहाँ पे चांदी का वर्क लगा देंगे। अगर लगाना चाहते हो तो लगा दीजिए, नहीं तो स्किप कर सकते हो। और बस अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो किनारों को हम अच्छे से निकाल देंगे ना तो हमारे Barfi के पीस है वो एकदम क्लीन निकलेंगे। तब आप अपने मन मुताबिक है जो इसके पीस कट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे थोड़े से लंबे साइज़ के पीस रख रही हूँ। तो इस तरीके से आप भी आसानी से ये डबल लहर वाली मिठाई घर पे बना सकते हो। तो चलिए अब बनाते हैं करमल लड्डू, जो आसानी से बनकर तैयार हो जाएंगे और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे पनीर लेंगे, पनीर को कद्दूकस कर लेंगे या फिर हाथों से इस तरीके से तोड़ लेंगे। इसमें हम दो चम्मच जितना चीनी का पाउडर डालेंगे और साथ में हम आधी कटोरी जितना मिल्क पाउडर डालेंगे और बस अच्छे से इसे मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो यहाँ पे मिल्क पाउडर थोड़ा ज़्यादा भी ऐड कर सकते हो, मगर आधी कटोरी मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर डाला है। अच्छे से इसका मिक्सर इस तरीके से बना के तैयार कर लेंगे। और अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे हम यहाँ पे एक पैन रखेंगे और पैन में हम यहाँ पे आधी कटोरी से थोड़ी कम ही चीनी ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल ही धीमी कर देंगे और धीमी आंच पे हम इस मिठाई को बनाएंगे। जब चीनी अच्छे से मेल्ट हो जाए इस तरीके से देख सकते हो, तो हम लगातार चलाते हुए चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। धीरे धीरे आपकी चीनी है जो इस तरीके से मेल्ट हो जाएगी। ये देख सकते हो, थोड़ा और पकाएंगे, इसका कलर थोड़ा सा डार्क कर लेंगे। जब चीनी कुछ इस तरीके से कलर में हो जाएगी तो अब जो हमने मिक्स बना के रखा है ना वो सारा हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो याद रहे कि गैस की फ्लेम को हमें कम ही रखना है। ये पूरी मिठाई है जो कम फ्लेम पे ही हम बनाएंगे ताकि इसकी मिठाई का ना एक अच्छा सा टेस्ट आए। तो बस इस तरीके से धीमी आंच पे लगातार चलाते हुए तीन से चार मिनट तक इसको हम चीनी के साथ मिक्स करेंगे और इसे थोड़ा भून लेंगे। तो जब हम चीनी को कैरमल करके ये लड्डू बनाते हैं ना तो इसके आगे आपको कलाकंद भी फेल लगेगा, इतनी ज़्यादा ये स्वादिष्ट लड्डू बनते हैं। तो अच्छे से मैंने इसे तीन से चार मिनट पकाया और ये अच्छे से मिक्स हो गया। तो चलिए इसे रख देते हैं थोड़ा हल्का ठंडा होने के लिए। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा, हाथ में छूने जैसा हो जाएगा, तो हाथों के हम क्या करेंगे, थोड़ा सा घी लगाएंगे और इसके लड्डू बना लेंगे। अगर आप Barfi सेट करना चाहते हो तो इस मिक्सर को है जो आप गरम-गरम ही कोई ट्रे और या फिर किसी थाली वगैरह में सेट कर दीजिए और बाद में आप इसकी कटिंग कर सकते हो आधे घंटे के बाद में। तो हम इसके बनाएंगे लड्डू। तो लड्डू बनाने के लिए थोड़ा सा हल्का सा ठंडा कर लीजिए, हाथों में दबाते हुए थोड़ा थोड़ा मिश्रण लेते हुए इस तरीके से छोटे छोटे लड्डू बना लेंगे।
तो आज जो मैं मिठाई बनाऊँगी ना, ये चारों मिठाई आपकी त्योहार में ना चार चांद लगाने वाली है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी। और ये चार मिठाई अगर आपने घर पे बना ली ना तो और कोई मिठाई बनाने की इच्छा ही नहीं होगी और ना ही आप मार्केट की मिठाई लेकर आओगे। गार्निश करने के लिए यहाँ पे थोड़े से मैं पिस्ते की कतरन लगा देती हूँ, आप थोड़ा सा चांदी का वर्क भी लगा सकते हो। और ये देख सकते हो हमारे स्वादिष्ट से दानेदार लड्डू बनकर तैयार हो गए। तो इस तरीके से बना के आप भी ज़रूर इंजॉय करना। चलिए अब बनाते हैं फटाफट से Besan barfi, जो हम बिना गैस जलाए बनाएंगे। तो Besan barfi बनाने के लिए ना इसमें हमें चाशनी वगैरह की कोई ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले हम मिक्सी का जार लेंगे, आधी कटोरी जितनी चीनी डालेंगे और फ्लेवर के लिए दो हरी इलायची डालकर इसका हमें पाउडर बना लेना है चीनी को। अगर आपके पास भूरा चीनी है तो आप वो भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो। तो चीनी को मैंने अच्छे से है जो इस तरीके से पीस लिया, ये देख सकते हो पाउडर बन गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस चीनी को छान लेंगे। तो यहाँ पे हम कोई एक बाउल लेंगे और बाउल के ऊपर एक छलनी लगाकर इस चीनी को अच्छे से छान लेंगे ताकि कोई चीनी इसमें थोड़ी बहुत रह भी गई है तो वो निकल जाएगी इस तरीके से। तो छान के लेंगे ना तो जब हम मिठाई खाएंगे ना तो इसकी कोई कर कर की आवाज़ नहीं आएगी बीच में। और साबुत चीनी अगर रह जाती है तो फिर हम मिठाई खाते हैं ना तो पूरी मिठाई का टेस्ट ही ख़राब हो जाता है। तो चीनी को मैंने अच्छे से है जो पीस लिया, इसे साइड में रखेंगे। अब हम वही मिक्सी का जार फिर से लेंगे और इसमें हम यहाँ पे डालेंगे आधी कटोरी जितना ये नारियल का बुरादा। इससे हमारी मिठाई का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। साथ में हम यहाँ पे सात से आठ काजू डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ पे कोई भी ड्राई फ्रूट ऐड कर सकते हो या फिर स्किप भी कर सकते हो। और दस से बारह मैंने यहाँ पे बादाम लिए हैं और इनको हम पीस लेंगे ढक्कन लगा के अच्छे से। इससे हमारी मिठाई का ना टेस्ट थोड़ा दुगना हो जाएगा। तो अगर आपके पास ड्राई फ्रूट है तो इस तरीके से डाल दीजिए और इसे पीस लीजिए। तो अच्छे से बिल्कुल फाइन सा इसका पाउडर बन गया है। तो अब हम चीनी के अंदर डाल कर इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और इसी के साथ में हम यहाँ पे आधी कटोरी जितना घी लेंगे और घी को हम अच्छे से गर्म करके इसमें ऐड कर देंगे। और बस घी के साथ चीनी और नारियल के बुरादे को अच्छे से मिक्स करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे। तो ये मिठाई आज हम ना बिना गैस जलाई बनाएंगे और जिसे भी खिला दिया और आपने बता दिया ना कि ये बिना गैस जलाई बनाई है तो किसी को यकीन भी नहीं होगा कि बिना गैस जलाई इतनी स्वादिष्ट मिठाई कैसे बन सकती है। तो बस अच्छे से इसको पेस्ट बना लेना है, थोड़ी देर इसे फेंट लेना है ताकि ये थोड़ा सा फ्लफी हो जाए, एकदम क्रीमी हो जाए। तो उसे हम रखेंगे साइड में। फिर से एक मिक्सी का जार लेंगे, यहाँ पे हम डालेंगे डेढ़ कटोरी जितना भुना हुआ ये चना। तो ये भुना हुआ चना आपको मार्केट से आसानी से मिल जाएगा। इसका छिलका हटा दीजिए, साफ करके यहाँ पे डेढ़ कटोरी जितना साबुत चने इस तरीके से डाल देंगे भुने हुए। इसका भी हमें एक पाउडर बना लेना है इस तरीके से। तो ये हमारा भुना हुआ बेसन बनकर तैयार हो गया इस तरीके से। देख सकते हो एकदम फाइन है, पीस लेना है। अगर आपको लगे कि ये थोड़ा मोटा है तो आप क्या कर सकते हो, इसे छान सकते हो। तो अच्छे से मैंने इसे पीस लिया, तो बस इसमें ऐड कर देंगे और साथ में थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल देंगे।
तो बस इस तरीके से कलर डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे घी के साथ में। अगर आपको ज़रूरत लगे तो यहाँ पे घी गर्म करके आप और ऐड कर सकते हो, और अगर घी नहीं डालना चाहते हो तो यहाँ पे दूध की ठंडी मलाई भी ऐड कर सकते हो ज़रूरत के हिसाब से। बस थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे घी डाला है, इससे हमारी Barfi ज़्यादा दिन चलेगी। एक ट्रे में इस तरीके से मिक्सर डाल के और अच्छे से इसे दबाते हुए सेट कर लेंगे और चम्मच से अच्छे से क्लीन कर देंगे। और बस इस तरीके से रख के और अब हम आधे घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे। आधे घंटे के बाद में हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आधे घंटे में बहुत ही अच्छे से ये सेट हो जाती है, ये देख सकते हो। तो चलिए अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से जैसे आप इसके पीस कट करना चाहते हो वैसे इसके पीस कट कर सकते हो। एकदम सुपर सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाली हमारी मिठाई बनकर तैयार हो गई है बिना गैस जलाए। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट बनती है दोस्तों, और हेल्दी भी है क्योंकि हमने इसे भुने हुए चने से बनाई है। तो इस तरीके से आप भी है जो ये देख सकते हो कितने क्लीन इसके पीस निकले हैं। थोड़ी सी हम यहाँ पे गार्निश करेंगे। तो गार्निश के लिए मैंने यहाँ पे बादाम को बीच में से कट करके लगा दिया है, थोड़े से गुलाब की पत्ती और थोड़े से मैंने यहाँ पे पिस्ते की कतरन लगा दी है। तो इस तरीके से बना के आप भी त्योहारों पे ये मिठाइयाँ बना सकते हो बिना किसी तामझाम के। तो चलिए अब हम बनाएंगे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट से और एकदम आसान से रेसिपी जो मावा Barfi बनेगी और बिना मावा के हम बना के तैयार करेंगे। तो ये मिठाई हम ब्रेड से बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने आठ से दस ब्रेड के पीस ले लिए, इसके किनारे हम निकाल देंगे क्योंकि किनारे हम डालेंगे ना तो फिर हमारी मिठाई का कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा, तो हमें एकदम वाइट रखनी है। तो हम क्या करेंगे, इस तरीके से इसके किनारे हटा देंगे और सारे पीस है जो इसी तरीके से ले लेंगे निकाल के। और अब हम यहाँ पे एक मिक्सी का जार लेंगे, इसके अंदर हम डालेंगे एक कटोरी जितनी चीनी और साथ में हम यहाँ पे डालेंगे फ्लेवर के लिए हरी इलायची। सात से आठ हम यहाँ पे काजू डालेंगे, अगर डालना चाहते हो तो डालें, नहीं तो क्या कर सकते हो आप स्किप कर सकते हो। ढक्कन लगा के अच्छे से इसे पीस लेंगे। तो काजू डालने से ना इस मिठाई का थोड़ा ज़्यादा टेस्ट अच्छा आएगा, तो आप ज़रूर से ऐड करें। काजू नहीं है तो आप यहाँ पे बादाम भी ऐड कर सकते हो। अब जो ये चीनी का पाउडर हमने पीस के रखा है ये एक बाउल में डालेंगे, फिर से वही मिक्सी का जार लेंगे और जो ब्रेड के हमने किनारे निकाल के रखे हैं ना तो वही ब्रेड लेंगे, इस तरीके से तोड़ के मिक्सी जार में डालकर इसका हमें एक पाउडर बना लेना है। तो एकदम फाइन पाउडर नहीं बनेगा, एकदम ये थोड़ा सा दरदरा सा रहेगा इस तरीके से। तो आपको ना इस तरीके से मिक्सी को थोड़ा चलाना है, थोड़ा बंद करना है, इस तरीके से पीस लेना है। और अब जो हमने चीनी का पाउडर बना के रखा है ना इसमें ये पूरा है जो मिक्सर ऐड कर देंगे और साथ में हम यहाँ पे एक कटोरी जितना मिल्क पाउडर डालेंगे। इससे हमारी जो मिठाई का टेस्ट आएगा ना एकदम मावे जैसा आएगा। और साथ में एक कटोरी जितना हम यहाँ पे नारियल का बुरादा ऐड कर देंगे और बस अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से मिक्स करने के बाद में अब हम यहाँ पे लेंगे एक कटोरी जितना दूध की मलाई। एकदम फ्रेश मलाई लेनी है आपको, ताज़ा मलाई। दो दिन की मलाई हो तो चलेगी, मगर पुरानी मलाई आपको नहीं लेनी है। और मलाई आपकी ठंडी होनी चाहिए, गर्म मलाई भी यहाँ पे ऐड नहीं करनी है। अगर मलाई नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, उबला हुआ ठंडा दूध ले सकते हो, थोड़ा थोड़ा डाल के अच्छे से इसे मिक्स करके और एक इसका डो बना लीजिए इस तरीके से।
तो ये हमारा डो बनकर तैयार हो गया। एक बार ये थोड़ा सा सॉफ्ट रहेगा और जैसे ही ब्रेड इसमें फूलेगी तो ये थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। अब हम यहाँ पे एक ट्रे लेंगे, बटर पेपर लगाएंगे, ये मिक्सर अच्छे से डाल के चम्मच से अच्छे से क्लीन करके और अब हम इसे आधे घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो आधे से एक घंटे में ये अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये लीजिए, एक घंटे के बाद में मैंने इस Barfi को निकाला, एकदम अच्छे से ये सेट हो गई है। तो चलिए इसका बटर पेपर हम हटा देंगे और इसकी हम थोड़ी सी गार्निश करेंगे। तो ये देख सकते हो बहुत ही अच्छे से सेट हो गया और जिसे भी आपने खिला दिया और बताई नहीं ना कि आपने ये ब्रेड से बनाई है तो किसी को यकीन भी नहीं होगा। त्योहारों वाली लुकिंग देने के लिए यहाँ पे थोड़ा सा चांदी का वर्क लगाएंगे, पिस्ते की कतरन लगाएंगे और हल्का सा इस कतरन को है जो दबा देंगे और अपने मन मुताबिक पीस में इस तरीके से कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से चौकोर पीस में इसे कट कर लिया और ये हमारी स्वादिष्ट सी मावा Barfi बनकर तैयार हो गया है। तो आज की मिठाई आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और इन रेसिपी में आपको कौन सी रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी है ये कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।